हाई दोस्तों मैं फयाज यह मैं अपने दूसरी वीडियो लेका आया हूँ बहुत से लोगों कहना है कि फयाज आप अपने प्रफाइल पीचर कैसे एडिट करते हूं सेरिमेज इसके उपर आप वेडियो बनाऊ प्लीज फयाज तो यह में वीड्यो आप आप लोग के लिए बना रहू हूं है मेरी दूसरी वीडियो है दोस्तों पर उससे पहले मैं कहना चाहूंगा कि आप मेरे इस वीडियो को देखने दे पहले आप मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और साधी साथ बेल आइकन बटन दबाना ना भूले ताकि मैं ऐसे और वी रोमांचिक वीडियो आपके लिए बनाते अब लेखने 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 सबसे पहले दोस्तों चुब पिच्छे मुई एडिट करनी है उसको मैं स्लेट करता हूं इसके बाद लेता हूं इसमें अपने ही सापते हाइट वाइट कर देता हूं आनी ट्वंटी लेंथ यह बिटर होगा जरुट नहीं अपनी इसाब से भी कर सकते हो उसके बाद दोस्तों मैं जो टूल्स का इस्टमाल करने वाला हूं उसे यहां पर देख सकते हूं पर टूल का इस्टमाल कर रहा हूं प्रूप टूल का भी इस्टमाल करता हूं कि उसके बाद दोस्तों जो अलग-अलग हैर स्टाइल मुझे आप कहीं से भी ले सकते हो जैसे के मैंने यूज़ किया है यह स्टार यह हैर मुझे जचेगा इस पिच्चर पर मुझे यह है जचेगी तो मैं यह कर रहा हूं है वह कि अब दूस्तों एक रशोम दुसका उसके बाद दोस्तों रिफाइंड से में पुरा पूरी तरह हैं यह कि लिगर करना हूं उसके बाद बेटर होगा ऊपको यहां पे सेट करने में सेम डू सेम में दूसरे और भी पिच्चर जो जो मुझे एड करनी है उसको मैं अपने ड्राइब से में लेकर आता हूं कर दो दो कि अधिकर एक पिच्चर में निकाली है इसे मैंने डाउड किया है उसे आप भी कर सेते हो अलग-अलग पिचर जैसे मैंने किया है तो यह पिचर आप सीड में एडिट कर चिपते हो सेट के तुर पर यह भी में टूर्स कर स्तमाल करके मैं उसे मूब किया हूं और इसको मैं स्लेक्ट किया हूं उसे रुटेट कर सकते हो आप रुटेट करना ही बेटर हो रुटेट कर सकते हो अलग-अलग जैसे सेट होता है उसे उसी हिसाफ से आप उसे से स्लेक्ट कर सकते ह कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो कि दो के लिए अलग कर दो दो मैंने इतना सार फिच्छर में एड़िट किया आपको मैं दिखाया हूं और यह वहुंशना फिच्छर एडिट करूंगा तो उसके लिए अगले वीडियो में बनाऊंगा तो आपको मैं तरीके बताऊंगा जब तक आप मेरे इस वीडियो को अलग अलग तरीकों से कमेंट करना और बताना कैसा बना ये वीडियो आप प्लीज मेरे चैनल को लाइक करना सब्स्राइब करना ना भूले ताके मैं ऐसे और भी रोमांशेक वीडियो आपके लिए लेके आते रहूंगा आप ज